गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको राजस्थानी चित्रकला की शैलियों के बारे में विस्तार से वर्णन करने वाली हूँ। राजस्थानी जो चित्रकला थी वो सबसे पहला जो उसका अवशेष मिलता है वो कोटा के चंबल नदी के किनारे दर्रा और मुकुंदरा की पहाड़ियों पर मिलता है। जो चित्र दीवारों पर अंकित किए गए थे यहाँ की हवेली और महलों के, और उस शैली को हम बोलते हैं भित्ति चित्रण। भित्ति चित्रण के अंतर्गत जो भी कलाकार थे उन्हें चेजारे कहते थे। शेखावाटी जो शैली है वहाँ पे हमें आसपास के लोक जीवन की झांकी देखने को मिलती है। चित्र क्या रिप्रेजेंट करते हैं? किसी भी वस्तु या फिर व्यक्ति की आकृति को रंगों द्वारा जो अंकन किया जाता है उसी को हम चित्रकला कहते हैं। राजस्थानी चित्रकला की जो शैली थी वो चार भागों में डिवाइडेड थी। पहली थी Mewar school, दूसरा Marwar school, तीसरा Dhundar school और चौथा था Hadoti School. मेवाड़ शैली के अंदर चार उपशैलियाँ आती हैं, मेवाड़ या उदयपुर शैली, नाथद्वारा उपशैली, देवगढ़ उपशैली और चावंड उपशैली। उदयपुर उपशैली का जन्म हुआ था महाराणा जगत सिंह प्रथम के समय। यहाँ के जो प्रमुख कलाकार थे साहिबदीन, मनोहर, कृपाराम, उमरा थे। ये जो चित्र थे वो गीत गोविंद, सुपहासन चरित्रम, रामायण और शुक्र क्षेत्र के ग्रंथों पर बेस्ड थे। यहाँ पे बेसिकली कृष्ण लीला, नायक नायिका भेद, रागमाला, बारहमासा, ये सब यहाँ के प्रधान विषय हुआ करते थे चित्रों के। और इनमें गुजरात और जैनों की शैलियों का से प्रभाव भी देखा जाता है। ये जो चित्रकला थी उस पर चावंड, नाथद्वारा, देवगढ़, उदयपुर और सावर स्टाइल में बनाई गई थी। यहाँ के जो प्रमुख रंगों का यूज़ किया गया था येलो और रेड कलर। महाराणा जगत सिंह प्रथम ने अपने राजमहल में चित्रों की ओवेरी नाम से एक कला विद्यालय भी स्थापित किया था, जिसे हम तस्वीरों का कारखाना भी कहते हैं। नेक्स्ट उपशैली है नाथद्वारा उपशैली। नाथद्वारा उपशैली का जन्म महाराणा राज सिंह के समय हुआ था। प्रमुख कलाकार थे नारायण, चतुर्भुज, घासीराम, उदयराम। हरे और पीले रंगों का प्रमुखता से यूज़ किया गया है। नाथद्वारा में जब श्रीनाथ जी की मूर्ति स्थापित की गई थी तब से ये चित्रकला यहाँ से विकास होना शुरू हो गया, जहाँ पे श्री कृष्ण के चरित्र और उनके जीवन चरित्र से रिलेटेड सारे जो कैरेक्टर हैं उनका विशेष चित्रण हुआ था, जैसे माता यशोदा, नंद, बाल ग्वाल और गोपियाँ। पिछवाई और भित्ति चित्रण यहाँ की प्रमुख विशेषता थी। नेक्स्ट आता है देवगढ़ उपशैली। देवगढ़ उपशैली के में रावत गोकुलदास, कवला, चोखा बैजनाथ प्रमुख कलाकार थे। हरे और पीले रंगों का यूज़ किया गया है यहाँ पे। नाथद्वारा और जयपुर स्टाइल से प्रभावित थी ये देवगढ़ उपशैली। देवगढ़ उदयपुर से 125 किलोमीटर दूर एक स्थान है। यहाँ पे प्राकृतिक वातावरण पर ज़्यादा चित्रण किया गया है। नेक्स्ट उपशैली है मारवाड़ शैली। Marwar school के अंदर छह उपशैलियाँ आती है। पहला है जोधपुर उपशैली। जोधपुर उपशैली का जो जन्म था महाराणा जसवंत सिंह और महाराणा मान सिंह के समय सबसे स्टार्ट हुआ था। प्रमुख कलाकार थे नारायण दास, अमरदास, विशनदास, शिवदास और रतनजी भाटी। यहाँ के जो चित्र थे ढोला मारू, बिलावर, रागनी चित्र, सूरसागर, रसिक प्रिया, दुर्गा सप्तशती, नाथ चरित्र, ढोला मरवन की बात पे बेस्ड थे। जो क्वेश्चन रेज होता है वो पहली चीज़ तो ये पूछता है कि कौन से महाराजा थे उस समय उपशैली में, एंड सेकंड जो था किस ग्रंथ पर बेस्ड थे यहाँ के जो चित्र। नेक्स्ट था यहाँ नेक्स्ट है यहाँ पे बीकानेरी उपशैली। बीकानेरी उपशैली महाराजा अनूप सिंह के समय विकसित हुई थी। प्रमुख कलाकार थे रुकुंदीन अली रजा, उस्ता आसिर खान, मुन्नालाल और मुकुंद। रसिक प्रिया, बारहमासा, राग रागनी, श्री कृष्ण लीला, शिकार, महफिल, बेसिकली ये प्रधान विषय हुआ करता था उस समय चित्रों का। यहाँ पे पीला रंग का यूज़ किया गया है। मुगल शैली और दक्षिण शैली से प्रभावित थी। बीकानेर शैली को मथेरन और उस्ता कलाकारों ने विकसित किया था। क्वेश्चन आता है कि मथेरन और उस्ता कला कहाँ से रिलेटेड करती है, तो वो आपकी बीकानेर से हो जाएगी। नेक्स्ट है किशनगढ़ शैली। किशनगढ़ शैली के प्रमुख जो राजा थे वो राजा सावंत सिंह नागरीदास के समय इस शैली का उद्भव हुआ था। कलाकार थे निहाल चंद मोरध्वज बना भंवरलाल लाडलीदास। क्वेश्चन पूछा जाता है किशनगढ़ शैली से। यहाँ के जो प्रमुख चित्र थे वो था बनी ठनी, राधा कृष्ण के जीवन पर आधारित है, जहाँ पे राधा को बनी ठनी के रूप में रिप्रेजेंट किया गया था। गीत गोविंद, भागवत पुराण, बिहार चंद्रिका जैसे ग्रंथों पर बेस था। सफ़ेद और गुलाबी रंगों का यहाँ पे यूज़ किया। नेक्स्ट है अजमेर उपशैली। अजमेर उपशैली के प्रमुख चित्रकार थे चांद, तैयब, नवला, राय सिंह, लालजी। इस उपशैली में हरे, पीले, लाल और नीले रंगों का संयोजन मिलता है। नेक्स्ट आता है नागौर शैली। नागौर शैली का विकास हुआ था अठारहवीं शताब्दी से माना जाता है। नागौर शैली में महलों के भित्ति चित्र विशेष है। भित्ति चित्र मैंने आपको बताए थे, दीवारों पे जो चित्र अंकित किए गए हैं। यहाँ पे नायक नायिकाओं की लंबी छोटी आंख, चपटा ललाट है। यहाँ नागौर शैली में बुझे हुए रंगों का अधिक उपयोग किया गया है। सिक्स्थ है जैसलमेर शैली। जैसलमेर शैली से क्वेश्चन रेज होता है कि मूमल कहाँ से रिलेटेड है, तो मूमल आपकी जैसलमेर शैली का प्रमुख चित्र है। महारावल महारावल हरराज, अखय सिंह और मूलराज यहाँ के प्रमुख संरक्षक थे। ये अपने अनोखेपन के लिए ज़्यादा विशेष मायने रखता है, मतलब इसमें दूसरी शैलियों का मिश्रण नहीं हुआ है इस जैसलमेर उपशैली में। नेक्स्ट जो स्कूल आता है वो Dhundhar school. ढूंढाड़ के अंतर्गत चार उपशैलियाँ आती है, जयपुर, अलवर, आमेर और उनियारा। जयपुर शैली का विकास होता सवाई प्रताप सिंह के समय। यहाँ के प्रमुख कलाकार हैं मोहम्मद शाह, साहिब राम, शालिग्राम, रामजी दास, रघुनाथ। मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो जो चित्रकला की शैलियों में वहाँ के महाराज और उनके कलाकार के विषय में ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ के चित्रों में हाशिए गहरे लाल रंग, पीला, हरा और लाल रंग प्रधान रूप से उपयोग किया गया था। नेक्स्ट आती है अलवर शैली। अलवर शैली का जो विकास होता महाराजा विनय सिंह के समय हुआ था। प्रमुख कलाकार डालचंद, नानक राव, बलदेव, गुलाम अली और बुद्धाराम थे। इस शैली में आपको इंडो पारस की शैली का मिश्रण दिखेगा। यहाँ पे हरे, नीले और सुनहरे रंगों का उपयोग। नेक्स्ट है आपका आमेर शैली। आमेर शैली का विकास मानसिंह मिर्जा राजा जयसिंह के समय हुआ था। ये जो चित्र थे वो बेस्ड थे आदि पुराण, रजनामा, भागवत, यशोधर चरित्र पे। यहाँ पे बिहारी सतसई ग्रंथ पे भी बेस्ट यहाँ पे चित्र बनाए गए थे। नेक्स्ट था उनियारा शैली। उनियारा शैली जयपुर और बुदरी बूंदी रियासतों का मिश्रण था। यहाँ के जो प्रमुख कलाकार थे धीमा, मीरबख्श, काशीराम, भक्त थे। नेक्स्ट आता है हाड़ौती शैली। हाड़ौती शैली के अंदर दो उपशैलियाँ आती है, कोटा उपशैली और बूंदी उपशैली। कोटा शैली के जो प्रमुख महाराज थे महाराव राम सिंह, महारावल भीम सिंह, महाराव शत्रुशाल। यहाँ के कलाकार थे रघुनाथ, गोविंद राम, डालू, लच्छीराम, रून मोहम्मद। कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि डालू कहाँ से रिलेट करते थे, तो वो आपकी कोटा शैली के रिलेटेड कर, करते थे। डालू ने रागमाला सेट का निर्माण किया था, जो सर्वाधिक बड़ा रागमाला सेट था 1768 में। यहाँ के जो ग्रंथ थे भागवत पुराण, भागवत का लघु चरित्र ग्रंथ, ढोला मारू के ग्रंथ पे बेस्ड थे। यहाँ पे हरे, पीले और नीले रंगों का संयोजन यूज़ करते हैं। भित्ति चित्रण और झाला हवेली इसका प्रमुख विशेष आकर्षण है। नेक्स्ट आता है बूंदी शैली। बूंदी शैली का विकास होता है राव भाई भाव सिंह के समय। बूंदी शैली के जो चित्र राग रागिनी, नायिका भेद, ऋतु वर्णन, बारहमासा, रसिक प्रिया पे बेस्ड होते थे। हरे रंगों का प्रधान कलर यूज़ किया जाता था। ये जो चित्र है यहाँ पे ईरानी, दक्षिणी, मराठा और मेवाड़ स्टाइल से ज़्यादा प्रभावित थे। यहाँ पे भित्ति चित्र इसकी प्रमुख विशेषता है। अब आते हैं जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पेंटिंग से। पहला क्वेश्चन है Sitaram Badan Singh Nanak Ram painter belongs from which style. तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, Kishangarh style. Second question है Mandawa is famous for, answer हो जाएगा भित्ति चित्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है which place is origin of Rajasthani paintings, correct answer हो जाएगा Mewar. Next question the famous Geet Govind paintings belongs to which style, Mewar style. And next question है where Pothi Khana painting museum stand, Jaipur. Pothi Khana के ऊपर कई बार आरपीएससी ने क्वेश्चन रेज किया है। तो आज की वीडियो में हमने पढ़ लिया Rajasthan Paintings के बारे में। नेक्स्ट में हम Rajasthan साहित्य के बारे में बात करने वाले हैं। Thank you friend.